नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में आपको UPSSSC VDO RE-EXAM 2022 के लिए ई विद्या का प्रैक्टिस सेट वन लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट का पहला प्रैक्टिस सेट हम सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों आज की इस क्लास में प्रैक्टिस सेट वन है दोस्तों, UPSSSC Uttar Pradesh Gram Vikas Adhikari VDO का पहला प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे दोस्तों। और ये पहला प्रैक्टिस सेट जो है आपको हिंदी के क्वेश्चंस को पार्ट वन में देखेंगे दोस्तों, हिंदी परिज्ञान और लेखन योग्यता। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। पहला क्वेश्चन दिया गया है, बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का एडिशन किसने कहा है? तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है और अंत में दोस्तों ये कमेंट्स करके बताना है कि आपके इस प्रैक्टिस सेट में कितने क्वेश्चंस आपसे बन पाते हैं, सही आंसर कितने आपके हो पाते हैं, कितने क्वेश्चंस आपसे आपके सही होते हैं, तो ज़रूर बताइएगा। तो इस क्वेश्चन का आप राइट आंसर दीजिए। यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल, इसका सही जवाब हो जाएगा। बालकृष्ण भट्ट को हिंदी का एडिशन रामचंद्र शुक्ल ने कहा था दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ढिंढोरा पीटना मुहावरा किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? तो दिए गए ऑप्शंस में से दोस्तों आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो ढिंढोरा पीटना मुहावरे का अर्थ प्रचार करना होता है, जबकि डींग हाँकना और खेल करना भी मुहावरे हैं जिनके अर्थ अनावश्यक बातें कहना और तमाशा बनाना होता है। तो विकल्प यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा, प्रचार करना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, जिसकी इच्छा की गई हो वह कहलाता है। तो जिसकी इच्छा की गई हो वह क्या कहलाता है दोस्तों? दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो जिसकी इच्छा की गई हो के लिए एक ऑप्शन इच्छित दिया गया है दोस्तों, इप्सित दिया गया है और आकांक्षा दिया गया है। इन सभी शब्दों का प्रयोग होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है, एक थाली के चट्टे बट्टे का अर्थ क्या है? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर देना है दोस्तों। तो एक थाली के चट्टे बट्टे मुहावरे का अर्थ समान आदत स्वभाव वाले, समान आदत एवं स्वभाव वाले, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित शब्दों में से सही वर्तनी वाला शब्द चुनिए। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर आपको बताना है, किस ऑप्शन में सही वर्तनी दी गई है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, अपवंचक, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इन शब्दों में से सही वर्तनी वाला शब्द चुनिए। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अनादृत, सही वर्तनी दी गई है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है, आकाश गंगा शब्द का पर्यायवाची है। तो आकाश गंगा का पर्यायवाची बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो आकाश गंगा के पर्यायवाची शब्द मंदाकिनी, सुर नदी और स्वर्ण नदी भी होता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है, अमर का विलोम शब्द क्या होगा? तो अमर का विलोम शब्द बताना है दोस्तों। तो अमर का विलोम शब्द मर्त्य होता, मर्त्य होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर है, क्योंकि अमर का अर्थ ना मरने वाला, अविनाशी, शाश्वत और मर्त का अर्थ होता है मरने वाला, तो मरणशील आदि, आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर प्रश्न संख्या दी गई है नौ से दस, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य को सही उत्तर के रूप में चुनें। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राम और सीता वन में गए, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, बच्चों को फल काट कर खिलाओ, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हिमालय से गंगा निकलती है वाक्य किस प्रकार का है? तो आपको बताना है दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अपादान कारक, इसका सही जवाब है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, किस समास में अंतिम पद प्रधान होता है? तो आपको बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। जिस समास में उत्तर पद यानी कि अंतर अंतिम पद प्रधान होता है वहां तत्पुरुष समास होता है। इस समास में दोनों पदों के बीच का कारक चिन्ह जो होता है का को के लिए लुप्त हो जाता है, जैसे राजकुमार, इसका समास विग्रह होगा राजा का कुमार, अतः का विभक्ति जो है चिन्ह का लोप होने के कारण यहाँ तत्पुरुष समास है, इसमें अंतिम पद कुमार प्रधान है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वे दिन वे लोग किसकी रचना है दोस्तों? मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। वे दिन वे लोग शिवपूजन सहाय की रचना है या संस्मरण है जो वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में प्रकाशित हुआ। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 है, काव्यादर्श नामक ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई थी? तो काव्यादर्श नामक ग्रंथ की रचना दंडी द्वारा की गई थी। यह संस्कृत काव्यशास्त्र संबंधी प्रसिद्ध ग्रंथ है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, दंडी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 है, के के बिरला फाउंडेशन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ बानवे में साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए किस सम्मान की स्थापना की गई है? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, Saraswati Samman, option A right answer है। Next question, question number 16, Tansen Samman किस राज्य सरकार ने आरंभ किया है? तो तानसेन सम्मान मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने आरंभ किया है। यह पुरस्कार वर्ष 1980 में स्थापित किया गया था। मध्य प्रदेश शासन द्वारा हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 है, पद्मावत के लेखक कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत ही सिंपल प्रश्न है दोस्तों। तो पद्मावत के लेखक मलिक मोहम्मद जायसी हैं। इसकी रचना सन नौ सौ सैंतालीस संवत 1540 में हुई थी और पद्मावत हिंदी साहित्य के अंतर्गत सूफी परंपरा का प्रसिद्ध महाकाव्य है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, Malik Mohammad Jaisi. Next question, question number 18 है, खड़ी बोली गद्य के पूर्व हिंदी गद्य का निम्नलिखित में से कौन सा रूप मिलता है? तो खड़ी बोली के पूर्व हिंदी गद्य साहित्य राजस्थानी, ब्रजभाषा व दक्षिणी हिंदी तीनों भाषाओं में मिलता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, अकाल का पर्यायवाची क्या है? तो अकाल का पर्यायवाची बताना है दोस्तों दिए गए विकल्प में से। तो अकाल का पर्यायवाची शब्द दुर्भिक्ष होता है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है, आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक कौन माने जाते हैं? तो आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं, जिसके लेखक हरिवंश राय बच्चन है। जबकि आधुनिक काल की प्रथम आत्मकथा अर्धकथनक, जिसके लेखक बनारसी दास जैन हैं दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा, इसका राइट आंसर हरिवंश राय बच्चन हो जाएगा। क्या भूलूं क्या याद करूं, ध्यान रखिएगा, इनकी जो है ये आत्मकथा है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है, अतिथि का विलोम बताइए। तो अतिथि का विलोम बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो अतिथि का विलोम जो होता है यहाँ पे आतिथेय हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 है, जिसे जीता ना जा सकता हो कहलाता है। जिसे जीता ना जा सकता हो क्या कहलाता है दोस्तों? जिसे जीता ना जा सकता हो अजय कहलाता है। किसी कार्य में सफलता प्राप्त करना विजय कहलाती है। इसी प्रकार किसी भी प्रकार का भय न होना अभय कहलाता है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, सन्मार्ग का संधि विच्छेद क्या है? तो दोस्तों बताना है आपको सन्मार्ग का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। तो सन्मार्ग में व्यंजन संधि है दोस्तों, और इस संधि का संधि विच्छेद सत प्लस मार्ग हो जाएगा, क्योंकि व्यंजन के साथ व्यंजन या स्वर के मेल को व्यंजन कहा जाता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, सत प्लस मार्ग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, अभ्युदय का संधि विच्छेद क्या है? तो दिए गए ऑप्शंस में से अभ्युदय का संधि विच्छेद आपको करना है। तो अभ्युदय में यण संधि है, सही संधि विच्छेद यदि हम बात करें तो अभि प्लस उदय हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 है, प्राप्तांक में कौन सा समास है? तो प्राप्तांक में आपको समास बताना है दोस्तों। तो प्राप्तांक में अव्ययीभाव समास है, इसका समास विग्रह होता है प्राप्त अंक होगा। अव्ययीभाव समास में पूर्व पद प्रधान अव्यय होता है और प्राप्तांक में पूर्व पद प्राप्त प्रधान होने के साथ साथ एक अव्यय भी है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन 1 हो जाएगा, अव्ययीभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिफला शब्द में समास बताइए। सिंपल प्रश्न है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? त्रिफला शब्द में द्विगु समास है दोस्तों, क्योंकि जिस समस्त पद का पूर्व पद संख्यावाची विशेषण हो वह द्विगु समास कहलाता है। इसमें समूह या समाहार का ज्ञान होता है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है, द्विगु समास। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 27 से 28, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो तत्सम शब्द का चयन करना है नीचे दिए गए प्रश्न से। प्रश्न नंबर 27 है, आपको बताना है इसमें कौन सा तत्सम शब्द दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा जो कपाट है, कपाट तत्सम शब्द है, कपाट तत्सम शब्द है दोस्तों, और इसका तद्भव जो होता है वो किवाड़ होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है। 28 में आपको तत्सम बताना है। तो इसका जो तत्सम हो जाएगा दोस्तों कांचन, कांचन जो है तत्सम शब्द है और इसका तद्भव रूप कंचन बनेगा। ये कांचन जो है तत्सम है और तद्भव जो है कंचन बनेगा, और कंचन का अर्थ स्वर्ण होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, अत्याचार में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो अत्याचार में आपको उपसर्ग का चयन करना है। तो अत्याचार शब्द में अति उपसर्ग है और इसमें मूल शब्द आचार है। यण संधि के अनुसार छोटी बड़ी वर्णों के पश्चात भिन्न स्वर आने पर इसमें परिवर्तन हो जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, अत्याचार, अति, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, अनुचर में प्रयुक्त उपसर्ग बताइए। तो अनुचर में आपको उपसर्ग बताना है, कौन सा उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। तो अनुचर शब्द में अनुपसर्ग व चर मूल शब्द है दोस्तों, तो अनु उपसर्ग का प्रयोग हुआ है यहाँ पे, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, ऊंट के मुंह में जीरा का अर्थ इनमें से क्या है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, आवश्यकता की अपेक्षा बहुत कम वस्तु होना, ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इन शब्दों में से सही वर्तनी वाला शब्द चुनिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संभ्रांत, इस प्रकार से लिखा जाता है, सही वर्तनी दी गई है दोस्तों संभ्रांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या तैंतीस से चौंतीस, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य को सही उत्तर के रूप में चुनें। तो तैंतीस क्वेश्चन नंबर है, इसमें आपको सही और शुद्ध वाक्य को चुनना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, बहुत सी पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन बंद हो गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, इसमें भी आपको इस क्वेश्चन में आपको शुद्ध वाक्य का चयन करना है। तो भारत में अनेक जातियां हैं, वाक्य शुद्ध है दोस्तों, भारत में अनेक जातियां हैं, सी राइट आंसर हो जाएगा, भारत में अनेक जातियां हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, सर्वनाम के भेद हैं। तो सर्वनाम के भेद बताना है दोस्तों कितने होते हैं। तो सर, सर्वनाम के भेद छह होते हैं दोस्तों। पुरुषवाचक होता है, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और प्रश्नवाचक तथा निजवाचक। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, विशेषण किस शब्द की विशेषता बताते हैं? तो आपको बताना है दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। विशेषण संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं और इसके चार भेद होते हैं, सर्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वालों को विशेषण कहते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर प्रश्न संख्या सैंतीस से अड़तीस, निम्नलिखित प्रश्नों में वाक्य में कौन सा अव्यय है? अव्यय शब्द का चयन करना है दोस्तों दिए गए क्वेश्चंस में से। तो क्वेश्चन थर्टी सेवन है, मैंने उसे देखा तक नहीं, इसमें आपको अव्यय शब्द की पहचान करना है। मैंने उसे देखा तक नहीं, वाक्य में निपात अव्यय है। यहाँ पे राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा, निपात है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, वह दिन भर पढ़ता रहा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वह दिन भर पढ़ता रहा वाक्य में निपात अव्यय है और प्रस्तुत वाक्य में दिन भर निपात का प्रयोग होने पर वाक्य के अर्थ में विशेषता आ गई है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, निपात हो जाएगा, इसका भी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, हिंदी में कितने वचन होते हैं दोस्तों आपको बताना है। तो हिंदी में वचन कितने होते हैं? तो हिंदी में दो वचन होते हैं दोस्तों, एक वचन और बहुवचन। जैसे लड़का एक वचन और लड़के बहुवचन। तो ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा, दो होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, इनमें से एक वचन बहुवचन का कौन सा युग्म सही नहीं है? तो जो भी युग्म सही नहीं है आपको चयन करना है। तो ऑप्शन इस क्वेश्चन का बी राइट आंसर हो जाएगा, आंसू आंसू, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। आंसू आंसू शब्द युग्म अशुद्ध है, एक वचन बहुवचन युग्म है, क्योंकि आंसू शब्द का प्रयोग सदैव बहुवचन के लिए किया जाता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, कारक का अर्थ है। तो कारक का अर्थ बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया या अन्य पदों से संबंध सूचित करने वाले शब्द जो होते हैं वो कारक कहलाते हैं। और जो कारक होते हैं वो कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने के अर्थ में प्रयोग किया जाता है। संबंध काकी के रारी रे, अधिकरण में पर, संबोधन हे अरे। तो ध्यान रखिएगा ये कारक चिन्ह आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, शासन और कविता की पहुंच में अंतर यह है कि एक व्यक्ति, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा कि बाह्य व्यक्तित्व को प्रभावित करता है, दूसरा आंतरिक व्यक्तित्व को। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। इसका सही जवाब है दोस्तों। शासन और कविता की पहुंच में अंतर यह है कि शासन मनुष्य के बाह्य व्यक्तित्व को प्रभावित करता है, जबकि जो कविता होती है मनुष्य के आंतरिक व्यक्तित्व को प्रभावित करती है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, शासन मनुष्य को इसलिए संचालित कर पाता है क्योंकि, आपको बताना है।
क्योंकि लोभ और भय मनुष्य की वे कमजोरियां हैं जो सभी में समान रूप से पाई जाती हैं। मनुष्य के व्यक्तित्व की इन कमजोरियों के कारण ही धर्म शासन हो या राज शासन, उस पर शासन कर पाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, लोभ और भय मनुष्य की वे कमजोरियां हैं जो सभी में समान रूप से पाई जाती हैं। Next question, question number 44, भारतीय संविधान में शामिल किस भाषा के लिए वर्ष 2011 तक ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं दिया गया है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा सिंधी, इसका सही जवाब है। भारतीय संविधान की अष्टम सूची में शामिल भाषाओं में सिंधी भाषा के साहित्य को अभी तक ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं दिया गया है। संस्कृत भाषा में साहित्य रचना के लिए सत्यव्रत शास्त्री को वर्ष 2006 में, कश्मीरी भाषा में साहित्य रचना के लिए रहमान राही को वर्ष 2004 में और कोंकणी भाषा में साहित्य रचना के लिए रविंद्र केलकर को वर्ष 2009 में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित में से किसे सत्तानवा ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, दामोदर मावजो इसका सही जवाब है। प्रसिद्ध कोंकणी उपन्यासकार दामोदर मावजो को सत-, सत्तानवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2002 के लिए चुना गया है। मावजो रविंद्र केलकर के बाद ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले दूसरे कोंकणी लेखक हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46, खड़ी बोली हिंदी गद्य का प्राचीनतम प्रमाण किस रचना, रचना में मिलता है? तो खड़ी बोली हिंदी गद्य का प्राचीनतम प्रमाण गंग कवि की रचना चंद्र छंद बर्मन की महिमा नामक ग्रंथ में मिलता है और गंग कवि का वास्तविक नाम गंगाधर था, जो अकबर के दरबारी कवि थे। उन्हें उत्तर प्रदेश के इटावा जिले के ब्रह्मभट्ट भी कहा जाता है। इसके अतिरिक्त ये रहीम, बीरबल, मानसिंह और टोडरमल के भी प्रिय थे। तो आपको ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चंद्र छंद बर्मन की महिमा। Next question, question number 47, Hindi निबंध का वास्तविक उदय माना जाता है। तो भारतेंदु युग 1850 से 1900 से हिंदी निबंध का वास्तविक उदय माना जाता है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, भारतेंदु युग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 है, गद्य यदि कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है, यह कथन किसका है? तो इसका right answer option B C हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल इसका सही जवाब है। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार गद्य यदि कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 है, मैया मैं तो चंद्र खिलौना लय हूँ में कौन सा रस है आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से।
दोस्तों इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, वात्सल्य रस हो जाएगा ऑप्शन ए। मैया मैं तो चंद्र खिलौना लय हो, इसमें वात्सल्य रस है दोस्तों, क्योंकि वात्सल्य रस का सबसे छोटे बालक बालिकाओं के प्रति माता पिता एवं सगे संबंधियों का प्रेम एवं ममता के भाव से है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन और इस प्रैक्टिस सेट का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, छंद शास्त्र के प्रणेता कौन माने जाते हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों आपकी परीक्षा के लिए। तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पिंगल। छंद शास्त्र के प्रणेता पिंगल को माना जाता है और इसी कारण छंद को पिंगल भी कहा जाता है। छंद शब्द छह धातु से बना है जिसका अर्थ आह्लादित करना होता है, खुश करना। छंद को काव्यशास्त्र में कविता के इस क्लास में दूसरे प्रैक्टिस सेट की हम लोग बात करेंगे। दूसरे प्रैक्टिस सेट के हिंदी का पहला पार्ट, पार्ट देखेंगे। पहला पार्ट है हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता, भाग पहला है। और इस पार्ट के पहले क्वेश्चन से पहला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? आपको बताना है दोस्तों, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है। दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, यह उस भवन से लघुत्तर है। शुद्ध वाक्य है दोस्तों, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number second, आशय का पर्यायवाची शब्द है। दोस्तों आपको बताना है आशय का पर्यायवाची शब्द कौन है दिए गए ऑप्शंस में से। तो आशय का पर्यायवाची शब्द तात्पर्य होता है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, अर्जीन विष शब्द है। तो आपको बताना है दोस्तों अर्जीन विष शब्द किस प्रकार का है? तद्भव है, विदेशज है, देशज है कि संकर है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, संकर शब्द है। अर्जीन विष शब्द जो है संकर शब्द है। अर्जीन विष संकर शब्द है और अर्जी जो है अरबी भाषा का शब्द है और प्लस नवीस फारसी शब्द संकर शब्द है। दो भाषाओं के मेल से बने शब्द जो होते हैं वो संकर शब्द कहलाते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है, विशेषण का प्रकार नहीं है। आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा विशेषण का प्रकार नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जातिवाचक विशेषण का एक प्रकार नहीं है। जातिवाचक विशेषण जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा द्वंद्व समास का उदाहरण है? तो द्वंद्व समास का उदाहरण का चयन करना है।
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। बेटा बेटी, बेटा और बेटी द्वंद्व समास का उदाहरण है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number six है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? शुद्ध वाक्य का चयन करना है दोस्तों आपको। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा। पहाड़ों में देखने योग्य अनेक दर्शनीय स्थल हैं, वाक्य शुद्ध है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number seven, कोमल का निम्नलिखित में से कौन सा विलोम शब्द है? तो कोमल का निम्नलिखित में से कौन सा सही विलोम शब्द है आपको बताना है दोस्तों। तो कोमल का विलोम शब्द कठोर होता है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है, कुम्हार अपना ही घड़ा सराहता है, लोकोक्ति का क्या अर्थ है? दोस्तों आपको बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अपनी बनाई हुई वस्तु सबको अच्छी लगती है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number nine है, जानने की इच्छा रखने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो कौन सा शब्द जानने की इच्छा रखने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे जानने की इच्छा रखने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द जिज्ञासु है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा जिज्ञासु। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन, तदुपरांत में उपसर्ग है। तो तदुपरांत में आपको बताना है दोस्तों किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। तो तदुपरांत तत् प्लस उपरांत होता है, शब्द में तत् उपसर्ग है और ऐसे कुछ संस्कृत शब्द हैं जो उपसर्ग की तरह प्रयुक्त होते हैं। तत् भी संस्कृत अव्यय है, तो तत् याद रखिएगा, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, कुटुंब का तद्भव रूप होगा। कुटुंब का तद्भव रूप बताना बहुत इजी प्रश्न है और इस प्रश्न का उत्तर सभी से बन जाएगा आप लोगों से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा दोस्तों ये हो जाएगा कुटुंब, कुटुंब, कुटुंब हो जाएगा। कुटुंब का तद्भव रूप जो होगा वो कुटुंब होगा, ध्यान रखिएगा, कुटुंब का तद्भव रूप कुटुंब होगा, ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जामुन का तत्सम रूप है, आपको बताना है इनमें से जामुन का तत्सम रूप कौन सा है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जम्बुल। जम्बुल जो है जामुन का तत्सम रूप है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जिसके पास कुछ न हो उसके लिए उपयुक्त शब्द है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जिसके पास कुछ ना हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द अकिंचन होता है, अकिंचन। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, अकिंचन। Next question, question number fourteen, लड़ाकू में प्रत्यय है। तो लड़ाकू में प्रत्यय आपको बताना है किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, आकू, लड़ाकू, आकू। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा शब्द है जो विशेषण के अंतर्गत नहीं आता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा विषाद शब्द विशेषण नहीं है या भाववाचक संज्ञा है। ऑप्शन डी राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, पितृनुमति का संधि विच्छेद है। तो यहाँ पे राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों पितृनुमति का संधि विच्छेद पितृ प्लस अनुमति होता है और यह यण संधि का उदाहरण है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, पितृ प्लस अनुमति। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो पुल्लिंग शब्द का चयन करना है दोस्तों। तो वे शब्द पुल्लिंग शब्द है, वे, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, इनमें से सामान्य भूतकाल का वाक्य है। तो सामान्य भूतकाल का वाक्य का चयन करना है, दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, राम दौड़ा, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, बिगड़ी दशा में शब्द का अंग्रेजी पर्यायवाची है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों सही जवाब जो है, बिगड़ी दशा में शब्द का अंग्रेजी पर्याय आउट ऑफ ऑर्डर होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, out of order. Next question, question number twenty, छछूंदर के सिर पे चमेली का तेल लोकोक्ति का क्या अर्थ है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों, अयोग्य व्यक्ति को अच्छा पद मिलना, ऑप्शन डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, आज गणित के अध्यापक ने कक्षा नहीं ली, अर्थ के आधार पर यह वाक्य है, किस प्रकार का वाक्य है? आज गणित के अध्यापक ने कक्षा नहीं ली, वाक्य के अर्थ के आधार पर यह निषेधात्मक वाक्य है, निषेधा निषेधवाचक वाक्य है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग कीजिए, सभी अंग सामने आने पर स्पष्ट हो जाना। तो सभी अंग सामने आने पर स्पष्ट हो जाना, एक शब्द का प्रयोग आपको करना है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन जो होगा वो सी हो जाएगा, हस्तामलक, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है, आपको बताना है। तो राइट आंसर जो होगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, कपाट का किवाड़, ऑप्शन बी राइट आंसर है। Next question, question number 24 है, चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा, वाक्य में थी योजक क्रिया है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, योजक क्रिया। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन 25 है, योगरूढ़ शब्द है, तो योगरूढ़ शब्द इनमें से कौन सा उदाहरण दिया गया है योगरूढ़ शब्द का? तो दशानन, दस आनन मुख है जिसके, यानी कि रावण, योगरूढ़ शब्द है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, दशानन। और इसमें आपको बताना है कौन सा समास है, कमेंट्स करके बताना है दोस्तों आपको दशानन में कौन सा समास है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, संसार शब्द में प्रयुक्त संधि का चयन कीजिए। संसार शब्द में प्रयुक्त संधि का चयन कीजिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, व्यंजन संधि है। सम प्लस सार शब्द में व्यंजन संधि है और बी राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, हिरामन सुआ का उल्लेख आता है, कहाँ आता है दोस्तों? ऑप्शन ए दिया गया कबीर ग्रंथावली में, ऑप्शन बी है पद्मावत में, सूरसागर में, ऑप्शन डी है रामचरितमानस में। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हिरामन सुआ का उल्लेख पद्मावत में आता है और इसमें हिरामन सुआ तोता गुरु का प्रतीक है दोस्तों, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, स्थावर का विलोम शब्द है, तो स्थावर का विलोम शब्द क्या है दोस्तों? तो राइट आंसर जंगम हो जाएगा। स्थावर का विलोम शब्द जंगम होता है दोस्तों, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य का दिए गए ऑप्शंस में से आपको चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा माननीय मंत्री जी आ रहे हैं, यह शुद्ध वाक्य है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, दी गई रचना के रचनाकार के सही विकल्प का चयन कीजिए। उर्वशी, उर्वशी किसकी रचना है आपको बताना है दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो उर्वशी के रचनाकार रामधारी सिंह दिनकर हैं। वर्ष 1961 में प्रकाशित इस रचना पर वर्ष 1972 में दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इनको इस रचना पे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो इस रचना को दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 है, दीन दुनिया का न रहना मुहावरे का अर्थ है। तो दीन दुनिया का न रहना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा इनमें से? तो राइट आंसर हो जाएगा दीन दुनिया का न रहना मुहावरे का सही अर्थ होता है सब तरह से पतित होना। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirty two है, विश्व वाक्य का संधि विच्छेद है। तो विश्व वाक्य का संधि विच्छेद आपको बताना है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों विश्व वाक्य का संधि विच्छेद विश्व प्लस ऐक्य होता है और इसमें वृद्धि संधि का उदाहरण है दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, विश्व प्लस एक के बराबर होता है विश्व वाक्य और इसमें वृद्धि संधि का उदाहरण है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, स्पर्श व्यंजनों की कुल संख्या क्या होती है? सिंपल प्रश्न है, आप सभी से इस प्रश्न का उत्तर बन जाएगा दोस्तों। तो स्पर्श व्यंजनों की कुल संख्या 25 होती है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन वर्ष 1900 में काशी से आरंभ हुआ था, ध्यान रखिए। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इसका, 1900 में इसका प्रकाशन हुआ था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, जिस छंद के प्रथम तथा तृतीय चरण में बारह-बारह मात्राएं और द्वितीय तथा चतुर्थ चरण में सात-सात मात्राएं होती हैं, साथ ही सम चरणों के अंत में जगड़ होता है, वह छंद है। तो उस छंद को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, बरवे कहते हैं, बरवे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 है, भारतेंदु जी ने किस पत्रिका का संपादन किया है? तो भारतेंदु जी ने किस पत्रिका का संपादन किया है आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारतेंदु जी ने कविवचन सुधा पत्रिका का संपादन किया है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, कवि वचन सुधा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 है, वह क्या छक्का मारा है, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, विस्मयादिबोधक, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirty eight है, स्वभावता का अंग्रेजी पर्यायवाची है। तो स्वभावता का अंग्रेजी पर्यायवाची आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा As a matter of course, as a matter of course हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirty nine है, निम्नलिखित में कौन देशज शब्द है? तो देशज शब्द का आपको चयन करना है दिए गए ऑप्शंस में से। फटाफट देशज शब्द है, देशी भाषा का शब्द है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित छह वाक्यों में से प्रथम व अंतिम निश्चित है, शेष को उचित क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। किस तरह से इसको क्रम में लगाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएगा, वा या रा, वा या ला रा, इस क्रम में इस सेंटेंस को आप लगाएंगे। जैसे वाष्प, बादल, कोहरा, बूंद। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें और पूरा देखें। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं। भाग फर्स्ट है आपका हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता। पहला क्वेश्चन की हम बात करेंगे। पहला क्वेश्चन है, छंद की हर पंक्ति को चरण या डैश कहा जाता है। तो पहला क्वेश्चन आपका रहा दोस्तों। तो दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, छंद की हर पंक्ति को चरण या पाद कहा जाता है। तो आंसर इसका जो राइट हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है दोस्तों, एक आंख से रोवे एक आंख से हंसे, लोकोक्ति का सही अर्थ आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, दिखावटी रोना, इसका सही जवाब हो जाएगा। एक आंख से रोवे एक आंख से हंसे, लोकोक्ति का सही अर्थ दिखावटी रोना है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, बांझ का तत्सम शब्द पहचानिए। तो बांझ शब्द का तत्सम आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो आप लोगों ने इसको गेस कर लिया होगा। इसका सही जो जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, बंध्या हो जाएगा। बांझ का तत्सम शब्द बंध्या है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौथा है, चाचा जा झा उदाहरण है। तो आपको बताना है किसके उदाहरण है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा चाचा जा झा स्पर्शी संघर्षी व्यंजन के उदाहरण है और इन व्यंजनों के उच्चारण में जिह्वा का अग्रभाग और कोमल तालु इतने समीप हो जाते हैं कि मुख मार्ग कुछ सकरा हो जाता है और प्राणवायु कुछ रगड़ खाती हुई निकलती है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, स्पर्शी संघर्षी व्यंजन, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो है फाइव, ठेठ हिंदी का ठाठ के लेखक कौन है, आपको बताना है दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, साहित्य से लिया गया है दोस्तों।
ठेठ हिंदी का ठाठ के लेखक कौन से हैं? तो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, अयोध्या सिंह उपाध्याय इसका सही जवाब है। ठेठ हिंदी का ठाठ के लेखक जो हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हैं, ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, नौकर का पर्यायवाची शब्द लिखिए। नौकर का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो नौकर का पर्यायवाची शब्द सेवक होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 है, सर्वनाम के उचित रूप से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो बड़ी बहन कहाँ रहती है? तो यहाँ पे आपको सटीक शब्द को फिल करना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, आपकी बड़ी बहन कहाँ रहती है, सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 है, निर्देशानुसार वाक्य को पूरा कीजिए। काशी शहर गंगा नदी पर बसा है। तो यहाँ पे आपको जो फिल करना है दोस्तों, तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी, काशी शहर गंगा नदी के तट पर बसा है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 है दोस्तों, तद्भव शब्द का आशय है, आपको बताना है दोस्तों तद्भव शब्द का आशय क्या है इनमें से दिए गए ऑप्शंस में से। तो तद्भव शब्द का आशय संस्कृत शब्दों से उत्पन्न शब्दों से होता है। संस्कृत शब्दों से विकृत होकर बने शब्द जो हैं आपके तद्भव कहलाते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होता है ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, संस्कृत शब्दों से उत्पन्न शब्द यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कोऑर्डिनेटर का हिंदी समानार्थी है? तो दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का सही जवाब का चयन करना है। तो कोऑर्डिनेटर का हिंदी समानार्थी समन्वय तालमेल बैठाने वाला होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, समन्वयक, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर प्रश्न संख्या 11 से 12 नीचे दिए गए वाक्यांशों के त्रुटिपूर्ण भाग का चयन कीजिए, त्रुटि रहित वाक्य पर विकल्प डी चुनिए। तो क्वेश्चन दिया गया है 11 है, खेल शुरू होने के 1 घंटा पहले खिलाड़ी मैदान में जाकर कुछ कसरत कर लेते हैं, कोई त्रुटि नहीं है, आपको इसमें से चयन करना है, त्रुटि रहित होने पर विकल्प डी चुनिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ कर, कसरत कर लेते हैं, इसके स्थान पे हो जाएगा कसरत के स्थान पे अभ्यास होगा दोस्तों, अभ्यास यहाँ पे सही होना चाहिए था लेकिन यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, जो मेहमान दिल्ली से आए थे उन सबको माँ ने चाय पिलाई, कोई टूट नहीं है। तो आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है दोस्तों। तो चाय पिलाया नहीं, चाय पिलाई जाती है, जो मेहमान दिल्ली से आए थे उन सबको माँ ने चाय पिलाई, तो यहाँ पे राइट आंसर जो ऑप्शन सी यहाँ पे होगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, मुहावरे का भावार्थ की दृष्टि से कौन सा विकल्प नहीं है? आपको बताना है दोस्तों, मुहावरे का भावार्थ की दृष्टि से कौन सा विकल्प इनमें से सही नहीं दिया गया है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, मुहावरे का भावार्थ की दृष्टि से बाल की खाल निकालना बहुत परिश्रम करना सही नहीं है, सही अर्थ बहुत छानबीन करना होता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर इसका हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों, नीचे दिए गए मुहावरे का अर्थ बताइए। आपको बताना है दाग लगना, दाग लगना का मुहावरे का अर्थ आपको बताना है दोस्तों। दिए गए ऑप्शंस में से सही ऑप्शन का चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, दाग लगना मुहावरे का सही अर्थ कलंक लग जाना होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्वकीय या विलोमा विमो, विमोल, विलोमार्थक है? दोस्तों आपको बताना है स्वकीय का विलोमार्थक शब्द आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा, स्वकीय का विलोमार्थक शब्द परकीया होता है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, परकीया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करेंगे दोस्तों, सर्वनाम के उचित रूप से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो सर्वनाम आपको फिल करना है यहाँ पे, चाबी खो गई, तो आपको दिए गए विकल्प में से आपको सही सर्वनाम का चयन करना है। तो मेरी चाबी खो गई, सही सर्वनाम यहाँ पे यूज होगा, तो मेरी ऑप्शन जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, मौत का पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो आपको बताना है दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, निधन होता है, राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, निर्देशानुसार वाक्य को पूरा कीजिए। जोकर को देखकर सभी बच्चे हंस पड़े, तो क्रिया विशेषण, तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा, जोकर को देखकर सभी बच्चे खिलखिलाकर हंस पड़े, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है दोस्तों, निर्देशानुसार वाक्य को पूरा कीजिए। नब्बे परसेंट से अधिक अंक पाकर तुमने तो कमाल कर दिया, विस्मयादिबोधक। आपको सही जवाब का देना है इस क्वेश्चन का, तो सही जवाब हो जाएगा यहाँ पे अरे वाह, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, अरे वाह, नब्बे परसेंट से अधिक अंक पाकर तुमने तो कमाल कर दिया, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, उसने नया शॉल खरीदा है, वाक्य में कौन सा विशेषण है आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, उसने नया शॉल खरीदा है, वाक्य में गुणवाचक विशेषण है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, खून का घूंट पीकर रह जाना मुहावरे का अर्थ है, तो आपको बताना है इस क्वेश्चन का भी सही जवाब क्या हो जाएगा। तो खून का घूंट पीकर रह जाना मुहावरे का सही अर्थ होता है विवशता के कारण क्रोध रोक लेना, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अपादान कारक है, आपको बताना है दोस्तों। सही जवाब क्या हो जाएगा?
तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, लड़का पेड़ से गिरा। वाक्य में अपादान कारक है, जहाँ अलग होने का भाव हो वहाँ अपादान कारक होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है, निम्नलिखित में से राजपुत्र शब्द में कौन सा समास है? आपको बताना है दोस्तों। राजपुत्र शब्द में आपको समास बताना है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, संबंध तत्पुरुष हो जाएगा। राजपुत्र राजा का पुत्र होता है और राज राजा का पुत्र में संबंध तत्पुरुष समास है दोस्तों, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, उमेश शब्द में कौन सी संधि है? आपको बताना है उमेश शब्द में संधि कौन सी है। तो उमेश की यदि आप संधि विच्छेद करते हैं तो उमा प्लस ईश बनता है और उमा प्लस ईश में शब्द में जो है गुण संधि है, उमेश में गुण संधि है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। उमा प्लस ईश बराबर उमेश होता है और इसमें गुण संधि है। Next question, question number 25 है, कृतज्ञ का विलोमार्थक शब्द है। कृतज्ञ का विलोम शब्द आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, कृतघ्न होता है। कृतज्ञ का विलोमार्थक शब्द कृतघ्न होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर है। अब कृतघ्न क्या होता है? जो उप, किए गए उपकार को न मानने वाले को कृतघ्न बोला जाता है, वन वर्ड सबस्टिट्यूशन इसका। और किए गए उपकार को जो मानता है उसको कृतज्ञ बोला जाता है, तो कृतज्ञ का विलोम कृतघ्न होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? आपको बताना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, मुझे घर जाने की जल्दी है। ऑप्शन ए सही वाक्य दिया गया है दोस्तों, वाक्य शुद्ध है, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्य नहीं है? तो संयुक्त वाक्य का चयन करना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, सौरभ मोहन को मूर्ख बना रहा है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे पूछा गया है संयुक्त वाक्य नहीं है। सौरभ मोहन को मूर्ख बना रहा है, संयुक्त वाक्य नहीं है। संयुक्त वाक्य में दो प्रधान वाक्य समुच्चय बोधक अव्यय जैसे और इसलिए तथा आदि से जुड़े रहते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ये पहचान है संयुक्त वाक्य की। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो है 28 है, निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध शब्द है? आपको शुद्ध शब्द का चयन करना है। तो यहाँ पे जो शुद्ध शब्द हो जाएगा अनुग्रहीत शब्द जो है शुद्ध है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अनुग्रहीत इस प्रकार से दोस्तों लिखा जाता है, अनुग्रहीत। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, जिसमें शक्ति ना हो वाक्यांश के लिए शब्द लिखिए। तो जिसमें शक्ति ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से है, तो आपको बताना है यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो सी राइट आंसर हो जाएगा, अशक्त कहते हैं दोस्तों यहाँ पे, जिसमें शक्ति ना हो। वाक्यांश के लिए एक शब्द अशक्त है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirty, वाक्य को क्रम से लिखे। क्रम से आपको लगाना है दोस्तों, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ दिया गया है, इसको क्रम से आपको लगाना है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा। शेर गहरी नींद में सो रहा था, चूहा शेर के ऊपर चढ़ गया, शेर की नींद टूट गई और गुस्से से शेर ने चूहे को पकड़ लिया। तो ये वाक्य का क्रम इस प्रकार से हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, निम्नलिखित में से दिगंबर शब्द का सही संधि विच्छेद है। तो आपको बताना है दोस्तों इनमें से कौन सा दिगंबर का सही संधि विच्छेद है। तो दिगंबर का यदि आप संधि विच्छेद करते हैं तो आपको प्राप्त हो जाता है दिक प्लस अंबर। व्यंजन संधि का उदाहरण है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो दिक plus Ambar, B right answer हो जाएगा, बराबर दिगंबर होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, गायत्री गीत गाती है, यह वाक्य सामान्य भूतकाल में होगा। तो सामान्य भूतकाल में क्या होगा दोस्तों? तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, गायत्री ने गीत गाया, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है दोस्तों, व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध वाक्य है। तो व्याकरण की दृष्टि से दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन सा शुद्ध वाक्य दिया गया है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, वह विदुषी महिला है, ऑप्शन डी सही जवाब है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, आ उपसर्ग से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आ उपसर्ग से बना शब्द आजीवन है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirty five है, वह तख्त पर सोता है में कौन सा वाच्य है? आपको बताना है दोस्तों। इस क्वेश्चन का सही जवाब वह तख्त पर सोता है वाक्य में कर्तवाच्य है, अकर्मक क्रिया है। ऑप्शन यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, कर्तवाच्य। Next question, question number thirty six है दोस्तों, हस्तलिखित शब्द किस समास का उदाहरण है? तो आपको समास बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो हस्तलिखित मीन्स होता है हाथ से लिखित, और हाथ से लिखित में तत्पुरुष कारण या तृतीया तत्पुरुष समास है, तो बी राइट आंसर हो जाएगा, तत्पुरुष समास। Next question, question number thirty seven, उद्धरण अथवा भाव प्रकाशन तथा व्याख्यावाचक पदों के पहले अपूर्ण विराम के आगे कौन सा चिन्ह लगाते हैं? तो उद्धरण अथवा भाव प्रकाशन व्याख्यावाचक पदों के पहले अपूर्ण विराम के आगे निर्देशक चिन्ह लगाते हैं, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, सही विकल्प चुनिए। तो सही विकल्प का आपको चयन करना है दिए गए क्वेश्चंस के विकल्प में से। पल्लवन सामान्यतः किसमें किया जाता है?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, पल्लवन सामान्यतः गद्य भाषा में ही किया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, किस विकल्प में सही पारिभाषिक शब्द है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो सही जवाब जो हो जाएगा, सही पारिभाषिक शब्द जो होता है रिकमेंडेड होता है, जिसे संस्तुति कहते हैं, रिकमेंडेड संस्तुति, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, जिसका अंत ना हो के लिए एक शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? तो जिसका अंत ना हो उसके लिए एक शब्द अनंत होता है, राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्टी, प्रश्न संख्या फोर्टी वन से फोर्टी फाइव नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर विकल्प में से चुनकर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपका गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश को आप ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए। इसके नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर भी आपको पैराग्राफ के अकॉर्डिंग ही देने होंगे। तो आइए इसको पढ़ लेते हैं। सच्चा मित्र वही है जो मित्र के दुख में काम आता है, वह मित्र के कण जैसे दुख को भी मेरु के समान भारी मानकर उसकी सहायता करता है। मित्र सुख दुख का साथी, वह केवल दुख में ही नहीं सुख में भी साथ देता है। मित्र के होने पर हमारे सुख के क्षण रंगीन हो उठते हैं। कोई भी खुशी, पार्टी या महफिल मित्रों के बिना नहीं जमती। सच्चा मित्र हमारे लिए प्रेरक, सहायक और मार्गदर्शक का काम करता है। जब भी हम निराश होते हैं मित्र हमारी हिम्मत बढ़ाता है। जब हम परास्त होते हैं वह उत्साह देता है। जब हम शिथिल होते हैं वह प्रेरणा देता है। जब हम रास्ता भूलते हैं वह मार्गदर्शन करता है। सच्चा मित्र हमारे लिए शक्तिवर्धक औषधि बनकर हम सामने आता है। सच्चा मित्र हमें पथ भ्रष्ट होने से बचाता है और सन्मार्ग पर भी अग्रसर करता है। सच्ची मित्रता वस्तुता एक वरदान है। तो दोस्तों ये रहा आपका गद्यांश का प-, और नीचे दिए गए क्वेश्चंस को आंसर को देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 41 है, सच्चा मित्र कौन होता है? दोस्तों आपको बताना है सच्चा मित्र कौन होता है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का दोस्तों, गद्यांश के अनुसार जो सुख दुख और सभी अवस्थाओं में मित्र का साथ देता है वही सच्चा मित्र होता है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 की बात करते हैं दोस्तों। निराश होने का मित्र, निराश होने पर मित्र क्या करता है? तो निराश होने पर मित्र हमारी हिम्मत बढ़ाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43 है, भटकने पर मित्र क्या करता है? तो भटकने पर मित्र हमारा मार्गदर्शन कर हमें सन्मार्ग पर लाता है, सही मार्ग पर लाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45, 44 है दोस्तों, सच्चा मित्र अपने मित्र के दुख को कैसे समझता है? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा, सच्चा मित्र अपने मित्र के छोटे से दुख को पर्वत की तरह बड़ा समझता है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45 है, इस गद्यांश का एक उचित शीर्षक दीजिए। तो एक उचित शीर्षक आपको बताना है गद्यांश का दिए गए ऑप्शंस में से। तो प्रस्तुत गद्यांश का उचित शीर्षक जो होगा वो सच्ची मित्रता एक वरदान हो सकता है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 है। प्रेरणार्थक की दृष्टि से शुद्ध वाक्य है। शुद्ध वाक्य का आपको चयन करना है। तो प्रेरणार्थक की दृष्टि से मकान मालिक ने पुलिस द्वारा किराएदार को बाहर निकाल दिया या निकलवा दिया, शुद्ध वाक्य, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 है। निम्नलिखित में से कौन सा छंद का प्रकार नहीं है आपको बताना है। दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा विकल्प छंद का प्रकार के अंतर्गत नहीं आता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जो दृष्टांत जो होता है वो छंद का नहीं अलंकार का प्रकार होता है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 है दोस्तों। वह अपराधी था इसलिए उसे सजा मिली, वाक्य है, किस प्रकार का वाक्य है आपको बताना है। तो वह अपराधी था इसलिए उसे सजा मिली, यह वाक्य संयुक्त वाक्य है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे दोनों वाक्य जो हैं प्रधान हैं, इन्हें और इसलिए समुच्चय बोधक अव्यय से जोड़ा गया है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 है दोस्तों। कारतूस किस भाषा का शब्द है आपको बताना है। कारतूस किस भाषा का शब्द है दिए गए ऑप्शंस में से। तो कारतूस फ्रेंच भाषा का शब्द है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट का, हिंदी का। किस शब्द में री स्वर नहीं है आपको बताना है। दिए गए ऑप्शंस में से किसमें री स्वर का प्रयोग नहीं हुआ है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा री स्वर रिवाज शब्द में नहीं है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये रहे आपके हिंदी के 50 क्वेश्चंस। आपने सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया होगा। आपको बताना है दोस्तों इन 50 क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो पाते हैं। आपके सेट के हिंदी के 50 क्वेश्चंस को इस क्लास में सॉल्व करेंगे दोस्तों। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों का संकलन है इस प्रैक्टिस सेट में, और आप लोग क्लास पूरा देखें और सभी 50 क्वेश्चन, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें और लास्ट में स्कोर बताना मत भूलिए किसके कितने स्कोर इस प्रैक्टिस सेट में हिंदी में आप प्राप्त कर पाते हो, क्योंकि आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप अपने आप को मजबूत कर पाएंगे।
और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा हमेशा, यदि लगन सच्ची और इरादे बुलंद हों तो सब कुछ संभव है। इस संसार में नामुमकिन कुछ भी नहीं है। यदि आप ठान लेते हो तो आपको आपकी मंजिल ज़रूर मिलती है, अगर आप कोशिश करते रहते हैं, मेहनत करते रहते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की इस क्लास के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। ये हिंदी का प्रैक्टिस सेट है। क्वेश्चन पहला है, दोहा और रोला को क्रम में मिलाने पर कौन सा छंद बनता है? तो दोस्तों आपको बताना है, दिए गए ऑप्शंस में से आपका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो दोहा और रोला को क्रम से मिलाने पर कुंडलियां छंद बनता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, निम्नलिखित विकल्पों में से किस विकल्प में सभी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं? तो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। राम, रामचरितमानस और गंगा में सभी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number third है, स्वर्ग, पृथ्वी, सूर्य किस शब्द के अनेकार्थी हैं? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो स्वर्ग, पृथ्वी, सूर्य शब्द खेचर के अनेकार्थी हैं, खेचर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number four है, निम्नलिखित शब्दों में सदा स्त्रीलिंग वाला शब्द कौन सा है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा सदा स्त्रीलिंग वाला शब्द मकड़ी है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा दा, दाता दानी पुल्लिंग स्त्रीलिंग का जोड़ा नहीं है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number six है दोस्तों, गांधी जी का अर्थशास्त्र धर्म पर, धर्म और किस पर आधारित है? गांधी जी का अर्थशास्त्र धर्म और किस पर आधारित है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, गांधी जी का अर्थशास्त्र धर्म और अहिंसा पर आधारित है, ऑप्शन ए सही जवाब है। Next question, question number seven है, विद्याधन शब्द किस समास का शब्द है दोस्तों? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो विद्याधन शब्द कर्मधारय समास का उदाहरण है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है, बामुलाहजा शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बामुला, बामुलाहजा में बा उपसर्ग उर्दू फारसी शब्द है दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। बा, बा मुलाहजा में बा उपसर्ग होगा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, षडानन शब्द किस समास का उदाहरण है? तो आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से।
सो षडानन छह आनन मुख हैं जिसके, उसको शिवपुत्र कहते हैं और बहुब्रीहि समास का उदाहरण है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 है, निम्नलिखित छह वाक्यांशों में से प्रथम व अंतिम निश्चित है, शेष को उचित क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा और इसमें आपको क्रम में लगाना है। तो आप कैसे लगाएंगे? स्व-, स्वदेश प्रेम के, स्वदेश प्रेम के वशीभूत होकर, वशीभूत होकर नागरिकों के देश, देश के नागरिकों के देश के आह्वान पर सदा बड़े से बड़ा त्याग किया है। तो सदा बड़े से बड़ा त्याग किया है। तो इस तरह से आप दिए गए सेंटेंस को क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 है, प्रोत्साहित का विलोम शब्द होगा। आपको बताना है दोस्तों प्रोत्साहित का इनमें से कौन सा विलोम शब्द होगा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, हतोत्साहित होता है प्रोत्साहित का विलोम। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग कीजिए। जो शत्रु की हत्या करता हो उसे क्या कहते हैं? जो शत्रु की हत्या करता हो उसे शत्रुघ्न कहते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 है, अनुमति शब्द के लिए वाक्यांश का चयन कीजिए। तो अनुमति शब्द के लिए सही वाक्यांश किसी कार्य के लिए सहमति देना, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 है, दुखी क्यों होते हो जब भगवान देता है तो देता है, मुहावरे का, मुहावरे द्वारा रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 है, बद उपसर्ग किस शब्द में है? आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से बद उपसर्ग का प्रयोग किस शब्द में किया गया है। तो बद उपसर्ग बदमाश शब्द से जुड़ा है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है, निम्नलिखित में से साधारण वाक्य का चयन कीजिए। तो, तो आपको बताना है दोस्तों यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो साधारण वाक्य मैं आपसे सहमत हूं, मैं आपसे सहमत हूं, ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 है, मुझे विश्वास है कि आप अवश्य आएंगे, में वाक्य का प्रकार पहचानिए। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी होगा। यहाँ पे मुझे विश्वास है कि आप अवश्य आएंगे, यह मिश्रित वाक्य है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में विराम चिन्हों का सही प्रयोग हुआ है?
तो आप शायद पटना के रहने वाले हैं। वाक्य में विराम चिन्ह पूर्ण विराम का सही स्थान पर प्रयोग हुआ है दोस्तों, तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित पहेली के सही उत्तर का चयन कीजिए। लाल बैल खड़े हैं, करिया बैल भागत है। तो आपको बताना है इनमें से इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। लाल बैल खड़े हैं, करिया बैल भागत है। पहेली का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी आग और धुआं, ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है, दोहा, चौपाई, सवैया, सोरठा आदि की प्रथमावली के अंत में निम्नलिखित में से कौन सा विराम चिन्ह प्रयोग होता है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा, अल्प विराम का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है, अनुप्रास और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का उदाहरण है। दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो अनुप्रास और पुनरुक्त प्रकाश अलंकार का उदाहरण जो है यहाँ पे पात भरी सहरी सकल सुत बारे बारे। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, पात भरी सहरी सकल सुत बारे बारे, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 22 है, दाता का विलोम शब्द लिखिए। तो दाता का विलोम शब्द आपको पहचानना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो दाता का विलोम शब्द याचक होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, याचक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है, कल्पना का विशेषण शब्द है। तो कल्पना का विशेषण शब्द बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, काल्पनिक होता है, क्योंकि कल्पना भाववाचक संज्ञा है और भाववाचक संज्ञा में प्रत्यय एक लग एक लगाकर काल्पनिक बनाया गया है, एक लगाकर काल्पनिक विशेषण बनाया गया है, बनाया जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, वह व्यक्ति जो दिन में केवल एक बार भोजन करता है कहलाता है। जो व्यक्ति दिन में एक बार भोजन करता है उसे क्या कहते हैं? दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही शब्द का चयन करना है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, वह व्यक्ति जो दिन में केवल एक बार भोजन करता है वह एकाहारी कहलाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, एकाहारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 है, कुमार का एक अर्थ है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से कुमार का एक अर्थ इनमें से कौन सा हो जाएगा। तो कुमार का एक अर्थ जो होता है दोस्तों गौतम है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है, अर्थ के आधार पर निम्नलिखित वाक्य का भेद बताइए। ईश्वर करे आपकी यात्रा शुभ हो। तो 26 का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, इच्छावाचक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, निस्तेज का संधि विच्छेद है। दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से।
तो निस्तेज शब्द का संधि विच्छेद निह प्लस तेज होता है और इसमें विसर्ग संधि, इसमें विसर्ग संधि है दोस्तों। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है, जो शब्द विशेषण अथवा क्रिया विशेषण की विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, उन्हें पराविशेषण कहते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। Next question, question number 29 है, माल गोदाम में समास है, आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो माल गोदाम में तत्पुरुष चतुर्थी संप्रदान तत्पुरुष समास है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, तत्पुरुष समास। क्वेश्चन नंबर 30 है, मोहन नहीं आने वाला है वाक्य है किस प्रकार का है दोस्तों? तो मोहन नहीं आने वाला है नकारात्मक वाक्य है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number 31 है, निम्नलिखित वाक्य का शुद्ध रूप है। अब आप जा सकता है, इसका, इस वाक्य का आपको सही और सटीक शब्द वाक्यांश का वाक्य आपको दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है कौन सा सही हो जाएगा। तो अब आप जा सकता है वाक्य का शुद्ध रूप होगा अब आप जा सकते हैं, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, अब आप जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 32 है, साहित्य गुंजन नामक साहित्यिक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित हुई थी? महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से दोस्तों, ध्यान रखिएगा, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी इंदौर है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को कहा जाता है। तो सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को बोली कहा जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number 34 है, मगही किस उपभाषा की बोली है? तो आपको बताना है दोस्तों मगही किस उपभाषा की बोली है। तो मगही बिहारी उपभाषा की बोली है। बिहारी हिंदी की तीन बोलियां हैं, भोजपुरी, मगही और मैथिली हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 है, संशोधन के लिए उपयुक्त शब्द है। आपको संशोधन के लिए दिए गए ऑप्शंस में से सटीक शब्द का चयन करना है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों, संशोधन के लिए उपयुक्त शब्द मॉडिफिकेशन है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, modification. Next question, question number 36 है, निम्नलिखित विकल्पों में से वाक्य के लिए उपयुक्त लोकोक्ति का चयन कीजिए। सीमित दायरा होना, तो सीमित दायरा होना ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। मियाँ की दौड़ मस्जिद तक, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number 37 है, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी शब्द पहचानिए। तो शुद्ध वर्तनी शब्द का चयन करना है दोस्तों आपको दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर जो हो जाएगा रचयिता शब्द शुद्ध वर्तनी है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा।
रचयिता इस प्रकार से लिखा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित शब्द युग्म के विकल्पों में से सही अर्थ भेद का चयन कीजिए। तप और तप्य, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तप तप्य का शब्द युग्म का सही अर्थ जो होगा तपस्या शिव, तप करने वाला, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा तपस्या शिव। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39 है, किस समूह में सभी शब्द उत्कर्ष के पर्यायवाची हैं? दिए गए ऑप्शंस में से दोस्तों आपको बताना है। तो उत्कर्ष शब्द के पर्यायवाची यहां पे जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा उत्थान, तरक्की, अभ्युदय, समृद्धि। ऑप्शन सी यहां पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 है, छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, पूर्वी हिंदी। छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी की बोली है और पूर्वी हिंदी की तीन बोलियां होती हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 है, निम्नलिखित वाक्यों में से मिश्र वाक्य का चयन कीजिए। तो मिश्र वाक्य का चयन करना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी, मैं चाहता हूं तुम्हारे साथ खेलूं, यहां पे सही जवाब हो जाएगा। और यह वाक्य मिश्र वाक्य है और जिसमें की समुच्चय बोधक अव्यय का लोप हुआ है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 है, पीहू कंप्यूटर ठीक करती है में कौन सा वाच्य है आपको बताना है। तो पीहू कंप्यूटर ठीक करती है में कर्तवाच्य होगा, ऑप्शन ए राइट आंसर है, कर्तवाच्य। Next question, question number 43 है, बी उपसर्ग से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? तो बी उपसर्ग से बना कौन सा शब्द है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे डी हो जाएगा, वियोग होता है। बी उपसर्ग से बना शब्द वियोग है, बी प्लस योग बराबर होता है वियोग, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number 44, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा विराम चिन्ह छूटा है? वाह यह कैसी विडंबना है। तो आपको बताना है दोस्तों। तो वाह यह कैसी विडंबना है, इस वाक्य में विस्मयादिबोधक विराम चिन्ह छूटा है, सही वाक्य होगा वाह यह कैसी विडंबना है। तो आप इसको इस तरह से लिख पाएंगे, वाह यह कैसी विडंबना है।
विडंबना है, इस तरह से ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित में से किस शब्द में इक प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो यहां पे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जो है 44 का ऑप्शन सी रहेगा, विस्मयादिबोधक विराम चिन्ह रहेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 45 है, निम्नलिखित में से किस शब्द में इक प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो इक प्रत्यय का जो प्रयोग हुआ है ऑप्शन सी में हो जाएगा, धनिक। धनिक में इक प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। धनिक, धन प्लस इक बराबर धनिक, इक प्रत्यय का प्रयोग हुआ है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 है, 80 की आमद 84 का खर्च लोकोक्ति का अर्थ है, आपको बताना है दोस्तों। तो 80 की आमद 84 का खर्च, लोकोक्ति का अर्थ होता है आमदनी से अधिक खर्च होना। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, आमदनी से अधिक खर्च होना, 80 की आमद 84 का खर्च। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित पंक्तियों में रस पहचानिए। आपको दिए गए पंक्ति में से आपको रस पहचानना है। कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात, भरे मौन से करत हैं नैनन की ही सो बात। तो आपको ये जो पंक्ति दी गई है, इन इस पंक्ति में आपको ये बताना है दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा रस का प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जो हो जाएगा, दी गई पंक्ति में संयोग श्रृंगार रस है। जहां नायक और नायिका के संयोग या मिलन का वर्णन होता है वहां संयोग श्रृंगार रस होता है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, संयोग श्रृंगार। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, कलुष का विलोम शब्द है, आपको बताना है दोस्तों कलुष का विलोम शब्द क्या होगा। तो कलुष का विलोम शब्द निष्कलुष होता है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, निष्कलुष। Next question, question number 49 है, त्रिलोचन में समास है, बताना है दोस्तों आपको त्रिलोचन में कौन सा समास होगा। तो त्रिलोचन तीन नेत्र हैं जिसके, यानी कि शिव, तो यहां पे बहुव्रीहि समास हो जाएगा। ऑप्शन ए बहुव्रीहि समास, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट के हिंदी के, क्वेश्चन नंबर 50 है, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। तो वर्तनी का आपको चयन करना है जो शुद्ध वर्तनी दी गई है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, अंत्याक्षरी शुद्ध वर्तनी।
आपको UPSSSC VDO RE-EXAM 2022 के लिए प्रैक्टिस सेट पांचवा लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट के भाग फर्स्ट हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता के 50 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे दोस्तों। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की इस क्लास के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित वाक्य के लिए के रिक्त स्थान को सही मुहावरे में भरें। मंत्री बनने के बाद मोहन का दिमाग डैश डैश गया। तो यहाँ पे आपको सही ऑप्शंस का चयन करना है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। मंत्री बनने के बाद मोहन का दिमाग आसमान पर चढ़ गया। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number second है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। लंबे केशों वाली नारी, लंबे केशों वाली नारी को क्या कहते हैं? दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही ऑप्शन का चयन करना है। तो लंबे केशों वाली नारी वाक्यांश के लिए एक शब्द केशनी है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, आविर्भाव शब्द का विलोम शब्द होगा। तो दोस्तों आपको बताना है आविर्भाव शब्द का विलोम शब्द क्या होगा दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर हो जाएगा आविर्भाव शब्द, आविर्भाव विलोम शब्द तिरोभाव होता है दोस्तों। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। आविर्भाव का विलोम तिरोभाव। Next question, question number four है, निम्नलिखित में से कर्ता मैं एक वचन का बहुवचन है। आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कर्ता मैं, एक वचन का बहुवचन हम है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number five है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। जहां खाना मुफ्त में मिलता हो उसे क्या कहते हैं? दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जहां खाना मुफ्त में मिलता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द लंगर है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इनमें एक शब्द तत्सम है। आपको बताना है इनमें से कौन सा एक शब्द तत्सम दिया गया है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी पकवान। ऑप्शन सी यहाँ पे तत्सम शब्द दिया गया है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number seven, बाल समय हरे भक्ष लियो तब तीनों लोक भयो अंधियारो, प्रस्तुत पंक्तियों में से कौन सा छंद है? तो आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो यहाँ पे हो जाएगा, प्रस्तुत पंक्तियों में चौपाई छंद है, यह सममात्रिक छंद है दोस्तों, और इसके प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं और अंत में जगड़ या तगड़ नहीं होने चाहिए। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है चौपाई।
Next question, question number eight है, निम्नलिखित में कौन उपसर्ग रहित शब्द है? आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से किसमें उपसर्ग रहित शब्द है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा उपसर्ग रहित शब्द सुरेश है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, मनौती में कौन सा प्रत्यय है? आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से मनौती में कौन सा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो राइट आंसर हो जाएगा मनौती शब्द में अवती प्रत्यय है, मन प्लस अवती बराबर होता है मनौती, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा अवती। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, राजपुरुष में समास होगा। तो आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से राजपुरुष में कौन सा समास है। तो राजपुरुष राजा का पुरुष, इसमें जो समास होगा वो षष्ठी या षष्ठी या संबंध तत्पुरुष आएगा यहाँ पे, तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्नार्थक नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है कौन सा भिन्नार्थक नहीं है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा रोटी चपाती भिन्नार्थक नहीं है, अपितु तो समानार्थक शब्द है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, द्विज शब्द के अर्थ हैं। आपको बताना है दोस्तों द्विज शब्द के अर्थ इनमें से कौन सा होगा। तो द्विज शब्द का अर्थ जो होता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, पक्षी, दांत, अंडज, चंद्रमा, ये सभी होते हैं। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, पक्ष शब्द क्या है? आपको बताना है दोस्तों। तो पक्ष शब्द तत्सम है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कर्ता, लिंग, वचन, कारक आदि के अनुसार बदल जाते हैं। तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे मुहावरे, मुहावरे कर्ता, लिंग, वचन, कारक आदि के अनुसार बदल जाते हैं, तो ऑप्शन जो है बी राइट आंसर हो जाएगा, मुहावरे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, जिन वाक्यों में किसी क्रिया के करने या होने की सूचना मिलती है वे कहलाते हैं। तो वे क्या कहलाते हैं दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए, विधानवाचक कहलाते हैं। विधानवाचक क्या होते हैं? जिन वाक्यों से किसी क्रिया के करने या होने की सूचना मिलती है वे वाक्य विधानवाचक वाक्य कहलाते हैं। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number sixteen, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। दिए गए ऑप्शंस में से आपको शुद्ध वाक्य का चयन करना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, भैंस का दूध ताकतवर होता है, शुद्ध वाक्य है, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, किस वाक्य में एक से अधिक उपवाक्यों का मिश्रण होता है? इसमें एक प्रधान उपवाक्य होता है और शेष वाक्य आश्रित होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मिश्रित, इसका सही जवाब है। जिस वाक्य में एक से अधिक उपवाक्यों का मिश्रण होता है उसमें एक प्रधान उपवाक्य होता है और शेष वाक्य आश्रित होता है, वह मिश्रित वाक्य कहलाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, आटे दाल का भाव मालूम होना मुहावरे का आशय है। आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो आटे दाल का भाव मालूम होना मुहावरे का आशय सांसारिक कष्टों का अनुभव होने से है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित छह वाक्यांशों में से प्रथम व अंतिम निश्चित है, शेष को उचित क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, ला या रावा। ला मणिपुर नृत्य में रास सारी रात होती है जिसमें शहर के लोग एकत्र होकर रास का आनंद लेते हैं। तो प्राचीन वाक्य, वाक्य का व्यवस्थित क्रम इस प्रकार आप करेंगे। प्राचीन परंपरा के अनुसार, प्राचीन परंपरा के अनुसार मणिपुर नृत्य में रास सारी रात होता है और जिसमें शहर के लोग एकत्र होकर रास का आनंद लेते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, हाथ के पर्यायवाची शब्द हैं, आपको बताना है हाथ का पर्यायवाची इनमें से कौन सा होगा दिए गए ऑप्शंस में से। तो हाथ का पर्यायवाची जो होता है यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, हस्त कर पाणी, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है, गंगोदक का संधि विच्छेद होगा। आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से गंगोदक का संधि विच्छेद में से कौन सा है। तो राइट आंसर हो जाएगा गंगोदक का संधि विच्छेद होगा गंगा प्लस उदक, और इसमें गुण संधि है। ऑप्शन यहाँ पे जो है सी राइट आंसर हो जाएगा, गंगा प्लस उदक बराबर गंगोदक होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित पंक्तियों में से कौन सा छंद है? आपको बताना है दोस्तों। शून्य केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे, बेहसे करुणा एन चितहि जानकी लखनतन। तो इसमें आपको दोस्तों छंद बताना है दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा है। तो इसमें इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, सोरठा है। प्रस्तुत पंक्तियों में सोरठा शब्द है दोस्तों, और सोरठा क्या होता है जिसके प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह तथा द्वितीय व चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, वह चौबीस मात्राओं वाला विषम मात्रिक छंद है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है, केशवदास ने अपनी किस कृति में रस का विवेचन किया है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, केशवदास ने अपनी कृति रसिक प्रिया में रस का विवेचन किया है और इसमें रस के साथ साथ वृत्ति और काव्य दोषों के लक्षण भी दिए गए हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, Rasik Priya. Next question, question number 24 है, स्पिल the beans का अनुवाद है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो स्पिल the beans का सही अनुवाद हो जाएगा रहस्य उजागर कर देना। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, रहस्य उजागर कर देना। Next question, question number 25, Himkar और मृगांक पर्यायवाची हैं, आपको बताना है दोस्तों। हिमकर और मृगांक किसके पर्यायवाची हैं दिए गए ऑप्शंस में से। तो हिमकर और मृगांक चंद्रमा के पर्यायवाची शब्द हैं। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है दोस्तों, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए लोकोक्ति का अर्थ है। दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, लोकोक्ति का सही अर्थ हो जाएगा बहुत कंजूस होना। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number 27, अजायब घर है, अजायब घर है कैसा शब्द है दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा अजायब घर संकर शब्द है, जिसमें अजायब अरबी है और प्लस घर जो है हिंदी भाषा के शब्दों का मेल हुआ है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, अजायब घर संकर शब्द है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, कौन सा विकल्प विलोम युग्म है आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा थोक फुटकर विलोम युग्म है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, थोक फुटकर। Next question, question number 29, निम्नलिखित शब्द युग्म के सही अर्थ भेद का चयन कीजिए दिए गए ऑप्शंस में से दोस्तों आपको बताना है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, अनल आतप शब्द युग्म का सही अर्थभेद आग धूप है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, आग धूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, तुम्हारी पुस्तक या नहीं वह है रेखांकित शब्द सर्वनाम का कौन सा भेद है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा निश्चयवाचक सर्वनाम है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर 31 है, नीचे लिखे वाक्य के खाली स्थान को भाववाचक संज्ञा से पूरा कीजिए, उसका सारा सौंदर्य उसकी। तो यहाँ पे इसका सही जवाब हो जाएगा तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उसका सारा सौंदर्य उसकी हंसी में है। ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, वह बाजार जाएगा किस काल से संबंधित है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो वह बाजार जाएगा यह वाक्य सामान्य भविष्य काल से संबंधित है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number 33, उच्चारण के आधार पर गा है। आपको बताना है उच्चारण की दृष्टि पर गा है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे उच्चारण के आधार पर गा वर्ण जो है कंठ है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, इनमें से कौन सा शब्द ओड़ा प्रत्यय से बना है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से किस शब्द में ओड़ा प्रत्यय लगा हुआ है। तो राइट आंसर हो जाएगा ओड़ा प्रत्यय से बना शब्द हसौड़ा है। हस प्लस ओड़ा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा हसौड़ा। Next question, question number 35, Dhruv Swamini नाटक के रचयिता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचयिता जयशंकर प्रसाद हैं। यह इनकी अंतिम नाट्यकृति है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा इसका, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 36 से 40, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उसके नीचे दिए गए बहुविकल्पी प्रश्नों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो गद्यांश दिया गया है इसे आप ध्यान से पढ़ लीजिए। मदर टेरेसा एक सच्ची सेविका थी। एक बार मदर टेरेसा कुष्ठ रोग से पीड़ित रोगियों के इलाज के लिए कोलकाता में दुकान दुकान जाकर चंदा एकत्र कर रही थी। इसी सिलसिले में मदर एक अमीर व्यापारी की दुकान पर पहुंची जो अपनी दुकान पर बैठे बैठे पान चबा रहा था। जब मदर ने उस व्यापारी के आगे अपना सीधा हाथ फैलाकर कहा कि कुष्ठ रोग से पीड़ित भाइयों के लिए कुछ देने की कृपा करें, तब उस व्यापारी ने मदर टेरेसा के सीधे हाथ पर पान की पीक थूक दी। इस पर मदर टेरेसा बिल्कुल भी विचलित नहीं हुई और उन्होंने तुरंत अपना सीधा हाथ पीछे करते हुए कहा, यह तो मेरे लिए हो गया। और फिर अपना बायां हाथ आगे फैलाते हुए अत्यंत प्यार से बोली, अब कृपा कर मेरे कुष्ठ रोगी भाइयों के लिए कुछ देने का कष्ट करें। उस व्यापारी ने सोचा भी नहीं था कि किसी के हाथ पर थूकने के बाद भी वह बिल्कुल विचलित और क्रोधित नहीं होगा और उल्टा अपना प्यार प्रदर्शित करेगा। वह तुरंत मदर के चरणों में गिर पड़ा, अपने किए की माफी मांगी और उसके बाद मदर टेरेसा की सहायता भी की। तो ये रहा दोस्तों आपका पैराग्राफ और इससे संबंधित नीचे क्वेश्चंस दिए गए हैं, इन क्वेश्चंस के आंसर को देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 36 है, मदर टेरेसा कहाँ पहुंची? तो आपको बताना है दोस्तों इस, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा मदर टेरेसा एक अमीर व्यापारी की दुकान पर पहुंची। ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। अगला question, question number thirty seven, Mother Teresa ने व्यापारी के आगे हाथ फैलाकर क्या कहा? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कुष्ठ रोग से पीड़ित भाइयों के लिए कुछ देने की कृपा करें। Next question, question number thirty eight, Mother Teresa कौन थी? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एक सच्ची सेविका थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, व्यापारी किसके चरणों में गिर पड़ा? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मदर टेरेसा के। Next question, question number forty, इस अनुच्छेद से क्या सीख मिलती है? तो यहां पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, तो यहां पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, हमें किसी भी परिस्थिति में हार नहीं माननी चाहिए। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, किस वाक्य में कर्मवाच्य नहीं है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर यहां पे हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, बालक खिलखिलाकर हंस रहा था। ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा और इस वाक्य में कर्मवाच्य नहीं है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। Next question, question number forty two, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया नहीं है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, बालक पतंग उड़ा रहा था, इस वाक्य में अकर्मक क्रिया नहीं है, यहाँ पतंग कर्म है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number forty three है दोस्तों, वीर रस के भेदों में कौन सा शामिल नहीं है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर हो जाएगा कर्मवीर, वीर रस का भेद नहीं है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number forty four, ऐसा पद जो क्रिया या संज्ञा की विशेषता न बताकर एक वाक्य या पद का संबंध दूसरे वाक्य या पद से जोड़ता है वह कहलाता है। तो दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, समुच्चय बोधक कहलाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। Next question, question number forty five, किस छंद में छह चरण होते हैं? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा छप्पय छंद में छह चरण होते हैं, चार चरण रोला छंद के और दो चरण उल्लाह उल्लाला छंद के होते हैं दोस्तों। ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा छप्पय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, जहां उपमेय स्वयं ही अपना उपमान हो वहां अलंकार होता है। तो वहां पे कौन सा अलंकार होता है दोस्तों बताना है आपको। तो जहां उपमेय स्वयं ही अपना उपमान हो वहां अन्वय अलंकार होता है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, अनन्वय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47, बुरे भाव से की गई संधि को कहते हैं। तो बुरे भाव से की गई संधि को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर जो हो जाएगा, बुरे भाव से की गई संधि को दुर्भि संधि कहते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 है, बखूबी में कौन सा समास है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो बखूबी मीन्स होता है खूबसूरती से, और इसमें जो है अव्ययीभाव समास है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49, निम्नलिखित में से केतु का पर्यायवाची नहीं है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। केतु शब्द के पर्यायवाची झंडा होता है, पताका और निशान। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ग्रह और केतु का पर्यायवाची नहीं है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50, जो प्राप्त ना हो के लिए एक शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है, आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, जो प्राप्त ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द अलभ्य है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये रहे आपके 50 क्वेश्चंस, हिंदी के आपने 50 क्वेश्चंस को देखा। और दोस्तों।